नमस्कार दोस्तों, एजुकेशन 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba परीक्षा में अगर कोई प्रश्न समझ में ना आए या फिर उस प्रश्न का उत्तर याद ना आए तो उस कंडीशन में हम उस प्रश्न का हेडिंग कैसे बनाएंगे, उसका उत्तर कैसे लिखेंगे, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। दोस्तों ba exam में अगर आपको कोई प्रश्न समझ में ना आए या फिर उस प्रश्न का उत्तर याद ना आए तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है कि सबसे पहले तो आपको क्वेश्चन को पढ़ना है और पढ़ करके देखना है कि आपको उस क्वेश्चन के आंसर पता है कि नहीं पता है। अगर आपको उस क्वेश्चन के आंसर थोड़ा सा भी पता है तब आपको क्या करना है कि उस क्वेश्चन के आंसर आपको अपने मन से बना बना करके लिखना है और अपने मन से उसमें जोड़ जोड़ करके लिखना है। यानी कि अगर आपको क्वेश्चन का आंसर थोड़ा सा भी पता है तो अपने मन से आपके मन में यानी कि उससे संबंधित जो भी आपके मन में आता है उसको वहाँ पर लिख देना है। लेकिन अगर आपको क्वेश्चन के आंसर नहीं पता है या फिर आपको क्वेश्चन के बारे में कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है, आपको दो काम करना है। सबसे पहले क्वेश्चन का खंडन करना है और क्वेश्चन का खंडन करने के बाद क्या करना है कि एक एक शब्द को लेना है और एक एक शब्द को लेकर के चेक करना है। और दूसरे स्टेप में क्या करना है कि आपको जिस भी शब्द के बारे में जानकारी हो उसी शब्द को लेकर के विस्तारित करना है। अब यहाँ पे विस्तारित करने का मतलब क्या होता है, तो विस्तारित करने का मतलब ये होता है कि उसी शब्द को लेकर के उसका हेडिंग बनाना है और उसी शब्द को लेकर के उसका आंसर लिखना है। जैसे दोस्तों यहाँ पे आपका क्वेश्चन दिया हुआ है कि माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत की विवेचना कीजिए एवं विस्तार पूर्वक समझाइए। अब दोस्तों मान लीजिए कि अगर आपको माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत के बारे में पता होगा तब तो आप इस क्वेश्चन के आंसर बहुत ही आराम तरीके से लिख पाएंगे। लेकिन अगर आपको माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत के बारे में कुछ भी नहीं पता होगा तब आप इस क्वेश्चन के आंसर कैसे लिखेंगे, ध्यान से समझिए। आपको जब क्वेश्चन के आंसर पता नहीं हो या फिर जब क्वेश्चन समझ में ना आए तब आपको क्या करना है, क्वेश्चन का खंडन करना है और जिस शब्द के बारे में जानकारी हो उसको लेकर के विस्तारित करना है। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले क्वेश्चन का खंडन करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन का खंडन कैसे किया जाता है, तो क्वेश्चन का खंडन करने के लिए क्या करना होता है कि एक एक शब्द को लेकर के चेक करना होता है और देखना होता है कि उसके बारे में हमको जानकारी है कि नहीं है। अगर हमको जिस शब्द के बारे में जानकारी होता है उसी शब्द को लेकर के दूसरे स्टेप में विस्तारित किया जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले माल्थस को ले लेंगे और माल्थस शब्द को लेकर के चेक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे माल्थस शब्द को ले लीजिए और माल्थस को लेकर के देखिए कि आपको माल्थस के बारे में क्या पता है और माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत के बारे में आपको क्या पता है। अगर आपको माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत के बारे में पता है तब आप इसका आंसर लिखिए, और अगर आपको माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत के बारे में पता नहीं है तो आप माल्थस को छोड़ दीजिए, दूसरे शब्द को लेकर के चेक कीजिए। यहाँ पर दोस्तों दूसरा शब्द क्या है, यहाँ पर दोस्तों दूसरा शब्द है जनसंख्या। अब दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, जनसंख्या को ले लेंगे और जनसंख्या को लेकर के देखेंगे कि हमको जनसंख्या के बारे में क्या पता है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपको जनसंख्या के बारे में कुछ भी पता है तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, जनसंख्या को ले लेंगे और जनसंख्या को लेकर के इसी को विस्तारित कर देंगे, यानी कि इसी का हेडिंग बनाएंगे और इसी का आंसर लिखेंगे। और अगर आपको जनसंख्या के बारे में नहीं पता है तो जनसंख्या को छोड़ दीजिए, आगे जो शब्द है उसको ले लीजिए। यहाँ पर दोस्तों आपका अगला शब्द है सिद्धांत। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि सिद्धांत को लेना है और सिद्धांत शब्द को लेकर के देखना है कि सिद्धांत से आप क्या समझते हैं, सिद्धांत किसे कहते हैं, यानी कि सिद्धांत के बारे में आप जो कुछ भी जानते हैं सिद्धांत को लेकर के इसका आंसर आपको लिखना है। और अगर आपको सिद्धांत के बारे में नहीं पता है तो इसको भी छोड़ दीजिए, आगे बढ़ जाइए। अगला शब्द क्या है, अगला शब्द है विवेचना कीजिए। अब दोस्तों विवेचना करने का क्या मतलब होता है, अगर आपको विवेचना करने के बारे में कुछ भी पता है तो विवेचना करने के बारे में लिखिए, और अगर विवेचना के बारे में नहीं पता है तो इसको भी छोड़ दीजिए, आगे बढ़िए। यहाँ पर दोस्तों है विस्तार पूर्वक समझाइए। अब दोस्तों विस्तार पूर्वक समझाने का क्या मतलब होता है, अगर आपको विस्तार पूर्वक समझाने का मतलब पता है तो लिखिए, नहीं पता है तो इसको भी छोड़ दीजिए। इस तरीके से दोस्तों आपको क्या करना है कि क्वेश्चन के अंदर जितने भी शब्द दिए हुए हैं एक एक शब्द को लेकर के चेक करना है और देखना है कि आपको किस शब्द के बारे में जानकारी है। तो यहाँ पर दोस्तों मान लीजिए कि अगर आपको माल्थस के बारे में नहीं पता है, आपको सिद्धांत के बारे में नहीं पता है, विवेचना के बारे में नहीं पता है, विस्तार पूर्वक समझाने के बारे में नहीं पता है, और आपको जनसंख्या के बारे में अगर आपको पता है तो यहाँ पर दोस्तों आप क्या करेंगे कि जनसंख्या को ले लेंगे और जनसंख्या को लेकर के जनसंख्या का हेडिंग लिखेंगे और जनसंख्या के ऊपर ही लेकर के इसका आंसर लिखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे कि जनसंख्या को ले लेंगे और जनसंख्या को लेकर के इसी का हेडिंग बनाएंगे और इसी का आंसर लिखेंगे। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि दोस्तों ba exam में अगर आप किसी क्वेश्चन के आंसर अपने मन से बना बना कर लिख रहे हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात ध्यान देना है कि आप जो भी हेडिंग लिखेंगे, हेडिंग आपका प्रश्न के अनुसार होना चाहिए और प्रश्न से मिलता जुलता होना चाहिए, फालतू चीज़ें नहीं होना चाहिए। क्योंकि यहाँ पे अगर आप फालतू चीज़ें लिखेंगे और बाय the way examiner जो होते हैं कॉपी चेक करने वाले, अगर उनकी नज़र यहाँ पे पड़ गई तो दोस्तों आपका पूरा नंबर काट लेंगे। इसलिए दोस्तों अगर आप किसी भी क्वेश्चन का आंसर बना बना के लिख रहे हैं या फिर अपने मन से लिख रहे हैं तो यहाँ पर दोस्तों ध्यान दीजिएगा, आप जो भी हेडिंग लिखेंगे प्रश्न के अनुसार लिखेंगे। आंसर में दोस्तों आप कुछ भी लिखे चलेगा, आंसर में आप कुछ भी लिखे चलेगा, लेकिन हेडिंग आपको प्रश्न के अनुसार बनाना है। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, जनसंख्या को ले लेंगे और जनसंख्या को लेकर के प्रश्न के अनुसार हेडिंग बनाएंगे और उसी के अनुसार उसका आंसर में बना के हम लोग लिखेंगे। यहाँ पर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे कि जनसंख्या को लेकर के यहाँ पर दोस्तों पहला पॉइंट देंगे और यहाँ पर दोस्तों पहला पॉइंट देके हम लोग इसका पहला हेडिंग लिखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इसका भूमिका लिखेंगे। यहाँ पर दोस्तों हमारा पहला हेडिंग हो जाएगा भूमिका। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर दोस्तों कम से कम तीन से चार लाइन या फिर पाँच लाइन, हमको जितना भी आता है, तीन से चार लाइन, पाँच लाइन, छः लाइन, हमको जितना भी आता है, हमको जनसंख्या के बारे में जो भी पता है, यहाँ पर दोस्तों तीन से चार लाइन, पाँच लाइन, छः लाइन जो भी आता है, यहाँ पर दोस्तों हम उसके बारे में पाँच छः लाइन लिख देंगे, यानी कि जनसंख्या के बारे में यहाँ पे भूमिका के अंदर लिख देंगे। तो हमारा जो पहला हेडिंग है उसका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर दोस्तों हम लोग दूसरा पॉइंट देंगे और यहाँ पर दोस्तों दूसरा पॉइंट देकर हम लोग यहाँ पर दूसरा हेडिंग लिखेंगे जनसंख्या का अर्थ, यानी कि जनसंख्या का क्या अर्थ होता है, यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे जनसंख्या का अर्थ। यहाँ पर दोस्तों हमारा दूसरा हेडिंग हो जाएगा जनसंख्या का अर्थ, यानी कि जनसंख्या का क्या अर्थ होता है, यहाँ पर दोस्तों हम जनसंख्या का अर्थ लिखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, जनसंख्या के अर्थ में यहाँ पर दोस्तों कम से कम आपको सात से आठ लाइन बना करके लिखना है, यानी कि जनसंख्या से आप जो भी समझते हैं, जनसंख्या के बारे में आप जो भी जानते हैं, यहाँ पे सात से आठ लाइन में आपको जनसंख्या के बारे में लिखना है। तो यहाँ पर अगर आप सात से आठ लाइन में लिख देंगे या फिर आपको जितना भी आता है नौ लाइन, दस लाइन, बारह लाइन, अधिक से अधिक आप जितना भी लिखना चाहें लिख सकते हैं। कम से कम यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि कम से कम आपको सात से आठ लाइन आपको जनसंख्या के अर्थ में इसका आंसर लिखना है।
यहाँ पर दोस्तों हम लोगों ने दूसरा हेडिंग भी कंप्लीट कर लिया, उसका आंसर भी लिख लिया। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, दोस्तों ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे मैं आपको हेडिंग बता रहा हूँ, आंसर नहीं बता रहा हूँ। यहाँ पे मैं आपको समझाने के लिए शॉर्ट में बता, क्योंकि मैं अगर आपको यहाँ पे आंसर लिख के बताऊंगा तो बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा, वीडियो भी बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। इसलिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पे केवल हेडिंग के बारे में बता रहा हूँ और यहाँ पर शॉर्ट तरीके में आपको आंसर के लिए बता रहा हूँ कि आपको इतना लाइन लिखना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों हम लोग तीसरा पॉइंट देंगे और यहाँ पे दोस्तों तीसरा पॉइंट देकर हम लोग तीसरा हेडिंग क्या लिखेंगे, यहाँ पे दोस्तों हम लोग तीसरा हेडिंग लिखेंगे जनसंख्या का महत्व, यानी कि जनसंख्या का क्या महत्व होता है, यहाँ पे जनसंख्या का महत्व लिखेंगे। यहाँ पे दोस्तों हमारा तीसरा हेडिंग हो जाएगा जनसंख्या का महत्व, यानी कि जनसंख्या का क्या महत्व होता है, यहाँ पे दोस्तों हम लोग जनसंख्या का महत्व लिखेंगे। और दोस्तों जनसंख्या के महत्व में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर भी दोस्तों हम लोग कम से कम आठ से नौ लाइन या फिर आपको जितना भी आता है अपने मन से यहाँ पे बना बना के आठ से नौ लाइन, दस लाइन, बारह लाइन जितने भी आपको आता है आंसर में इतना लिख दीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे चौथा पॉइंट देंगे और यहाँ पर दोस्तों चौथा पॉइंट देकर हम यहाँ पे चौथा हेडिंग लिखेंगे जनसंख्या के लाभ, यानी कि जनसंख्या के क्या लाभ होते हैं, यहाँ पर दोस्तों हम लोग लिखेंगे जनसंख्या के लाभ। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा चौथा हेडिंग हो गया जनसंख्या के लाभ। अब दोस्तों जनसंख्या के लाभ में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे दोस्तों कम से कम हम लोग नौ से दस लाइन या फिर बारह लाइन जितना भी आपको आता है, बारह पंद्रह जितना लाइन भी आपको आता है, जितना भी आता है, आप यहाँ पे अपने मन से बना करके जनसंख्या के लाभ में यहाँ पे लिख दीजिए, आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे पांचवा पॉइंट देंगे और यहाँ पर दोस्तों हम लोग अगला हेडिंग लिखेंगे जनसंख्या की हानि, यानी कि अगर जनसंख्या के लाभ है तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग जनसंख्या की हानि भी लिखेंगे। यहाँ पर दोस्तों हमारा अगला हेडिंग हो जाएगा जनसंख्या की हानि, यानी कि जनसंख्या से क्या हानि है। अब दोस्तों जनसंख्या की हानि में भी हम लोग क्या करेंगे, कम से कम नौ से दस लाइन या फिर यहाँ पे बारह से पंद्रह सोलह जितना भी आपको आता है यहाँ पे दोस्तों आप उतना लाइन लिख दीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप छठा पॉइंट देंगे और यहाँ पर दोस्तों छठा पॉइंट देकर हम लोग छठा हेडिंग लिखेंगे जनसंख्या से उत्पन्न होने वाली समस्या है, यानी कि जनसंख्या से कौन कौन सी समस्या उत्पन्न होती है, यहाँ पर दोस्तों हम अपने मन से बना करके लिखेंगे जनसंख्या से जनसंख्या से उत्पन्न होने वाली समस्याएं, यानी कि जनसंख्या से कौन कौन सी समस्या उत्पन्न होती है, यहाँ पर दोस्तों हम लोग लिखेंगे जनसंख्या से उत्पन्न होने वाली समस्याएं, यानी कि जो भी समस्या उत्पन्न होती है यहाँ पे हम उन समस्याओं के बारे में लिखेंगे अपने मन से बना बना करके। तो दोस्तों जनसंख्या से जो भी समस्या उत्पन्न होती है यहाँ पे आप क्या कीजिए कि अपने मन से देख करके और यहाँ पे जितना लाइन आप लिखना चाहे लिख सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों अगर पॉइंट नंबर एक देके पॉइंट नंबर दो इस तरीके से लिखना चाहे तो इस तरीके से भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे कि पॉइंट नंबर एक देंगे और यहाँ पर दोस्तों जनसंख्या से उत्पन्न होने वाली समस्याओं में पहला इसका समस्या लिखेंगे रहने की समस्या, यानी कि अगर जनसंख्या ज़्यादा हो जाएगी तो दोस्तों रहने की समस्या हो जाएगी। यहाँ पर दोस्तों हम लिखेंगे रहने की समस्या। यहाँ पर दोस्तों हमारा पहला हो जाएगा रहने की समस्या। और यहाँ पर दोस्तों रहने की समस्या में हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम लोग जनसंख्या से उत्पन्न होने वाली समस्या वाले हेडिंग में क्या करेंगे, जो हमारा छठा हेडिंग है इसके अंदर कम से कम हम लोग दो से तीन लाइन या फिर चार लाइन लिखेंगे। और यहाँ पर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे कम से कम छः से सात लाइन या फिर आठ लाइन नौ लाइन जितना भी आता है यहाँ पर हम लोग उतना लिख देंगे। उसके बाद दोस्तों आगे क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग दूसरा पॉइंट देंगे और यहाँ पर दोस्तों दूसरा पॉइंट देके क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग दूसरा समस्या लिखेंगे खाने पीने की समस्या, यानी कि जब जनसंख्या ज़्यादा हो जाएगी तो खाने पीने की समस्या उत्पन्न हो जाएगी। यहाँ पर दोस्तों हम लिखेंगे खाने पीने की समस्या, ये दूसरी समस्या हो जाएगी। अब दोस्तों दूसरी समस्या में क्या करेंगे, यहाँ पर भी कम से कम पाँच से छः लाइन या फिर सात आठ लाइन जितना भी आपको आता है उतना आपको यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोग तीसरा पॉइंट देंगे और यहाँ पे दोस्तों तीसरा पॉइंट देकर हम लोग तीसरा हेडिंग लिखेंगे बेरोजगारी की समस्या, यानी कि जनसंख्या अगर बढ़ जाएगी तो यहाँ पर दोस्तों बेरोजगारी की समस्या हो जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग लिखेंगे बेरोजगारी की समस्या, ये दोस्तों अगला समस्या हो जाएगा बेरोजगारी की समस्या। यहाँ पर दोस्तों बेरोजगारी की समस्या में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर भी दोस्तों हम लोग पाँच से छः लाइन या फिर सात आठ लाइन जितने भी हमको आता है यहाँ पर दोस्तों आपको बना करके लिख देना है। तो इस तरीके से दोस्तों हमारा जो छठा हेडिंग है जनसंख्या से उत्पन्न होने वाली समस्या है, इसमें दोस्तों हम लोगों ने तीन समस्या लिख लिया। यहाँ पे दोस्तों आपको जितना भी समस्या याद आता है या फिर जो भी आपके दिमाग में आता है जनसंख्या से उत्पन्न होने वाली समस्याओं में, यहाँ पर दोस्तों आप अपने दिमाग से बना करके लिख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर दोस्तों हम लोग सातवां पॉइंट देंगे और यहाँ पर दोस्तों सातवां हेडिंग लिखेंगे हम लोग जनसंख्या से उत्पन्न होने वाली समस्याओं का समाधान। यानी कि अगर जनसंख्या से समस्या उत्पन्न हो रही है तो इसका समाधान भी होगा। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर दोस्तों हम लोग लिखेंगे समाधान, यानी कि जनसंख्या से जो समस्या उत्पन्न हो रही है उसका समस्या का समाधान क्या है, यहाँ पर हम लोग समाधान लिखेंगे। और दोस्तों यहाँ पे क्या करेंगे कि जब हम सब लिख लेंगे, अगर हमको कुछ याद नहीं आएगा तब क्या करेंगे, यहाँ पर दोस्तों लास्ट में हम आठवां पॉइंट देंगे और यहाँ पर दोस्तों आठवां पॉइंट देके क्या करेंगे, यहाँ पर दोस्तों हम लोग इस क्वेश्चन का निष्कर्ष लिख देंगे। यानी कि जब हमारे दिमाग में कुछ याद नहीं आएगा, सब कुछ हम लोग लिख लेंगे, तो लास्ट में क्या करेंगे, लास्ट में दोस्तों हम यहाँ पे आठवें हेडिंग में निष्कर्ष लिख देंगे। और निष्कर्ष के अंदर कम से कम हम क्या करेंगे कि हमारा जो भी हेडिंग है, सबसे पहले हम ऊपर से लेंगे भूमिका, जनसंख्या का अर्थ, जो भी हमारा हेडिंग है, सभी हेडिंग में से एक लाइन दो लाइन लेकर के यहाँ पे दोस्तों निष्कर्ष में हम कम से कम आठ से नौ लाइन लिख देंगे, तो हमारा जो निष्कर्ष है वो कंप्लीट हो जाएगा। और समाधान में दोस्तों जो हमारा समाधान हेडिंग है इसके अंदर भी कम से कम हम दस से बारह लाइन लिख देंगे, हमको जो भी आता है उतना यहाँ पे लिख देंगे। तो इस तरीके से दोस्तों हमको क्या करना है कि एग्जाम में अगर कोई प्रश्न समझ में नहीं आता है या फिर उसका आंसर याद नहीं आता है तो सबसे पहले तो क्वेश्चन को पढ़ करके देखेंगे कि क्वेश्चन का आंसर याद है कि नहीं याद है। और जब याद नहीं होगा तब क्या करेंगे, क्वेश्चन का खंडन कर लेंगे। और क्वेश्चन का खंडन करने के बाद क्या करेंगे कि जिस भी शब्द के बारे में जानकारी होगा उसको ले करके और उसी का पूरा हेडिंग लिख लेंगे और उसी का पूरा आंसर लिखेंगे और इस तरीके से हम उसका लिख देंगे। यानी कि हमको जो भी आएगा उसके हेडिंग के अंदर आंसर में बना बना के लिख देंगे। और यहाँ पर दोस्तों एक बात आपको और ध्यान रखना है कि आप जो भी उसका आंसर लिखेंगे, आंसर आप अपने मन से बना करके लिखेंगे, लेकिन ज़्यादा फालतू चीज़ें नहीं होना चाहिए, ये भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि अगर आप उसमें अंदर ज़्यादा फालतू चीज़ें रख देंगे तो गलत हो जाएगा। इसलिए दोस्तों आपको ज़्यादा फालतू चीज़ें भी नहीं रखना है। और एक बात और याद रखना है कि आपको दोस्तों कम से कम, अगर ये लॉन्ग क्वेश्चन है, मैं लॉन्ग क्वेश्चन ही बता रहा हूँ आपको, अगर लॉन्ग क्वेश्चन का आंसर अगर आप लिख रहे हैं बना बना करके तो कम से कम आपको तीन से साढ़े तीन पेज आपको लिखना है, क्योंकि अगर आपकी कॉपी भरी रहेगी तभी आपको नंबर मिलेगा। अगर आप किसी भी क्वेश्चन का आंसर, लॉन्ग क्वेश्चन का आंसर अगर आप तीन से साढ़े तीन पेज के अंदर लिखते हैं और आपका दस नंबर का क्वेश्चन है तो आपको दस में से कम से कम छः या सात नंबर मिल ही जाएगा, मैं ये गारंटी देता हूँ, अगर आप अच्छे तरीके से प्रश्न के अनुसार हेडिंग लिखेंगे तो। तो इस तरीके से दोस्तों आपको क्या करना है कि एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन अगर आपको नहीं आता है तो इस तरीके से बना करके लिख लेना है और आपको कॉपी भरना है, कम से कम तीन से साढ़े तीन पेज आपको जरूर लिखना है, क्योंकि अगर आपकी कॉपी भरी रहेगी तभी आपको एग्जामिनर नंबर देगा, अगर आपकी कॉपी खाली रहेगी तो एग्जामिनर आपको नंबर नहीं देगा, इस बात को याद रखिएगा। तो दोस्तों आज इस वीडियो को मैं स्किप करता हूँ, उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। थैंक यू दोस्तों।